दोस्तों, आज हम कंपैरिजन करने वाले हैं दो 5G latest smartphone के बीच में, जिसमें हमारा पहला फ़ोन है lava blaze pro 5G, वहीं दूसरा फ़ोन है itel p55 और दोनों ही फ़ोन में अढ़ाई हज़ार रुपये का फ़र्क है। तो आइए जानते हैं कौन सा फ़ोन वैल्यू फॉर मनी है। Lava Blaze Pro 5G smartphone में full HD plus punch hole display मिलता है, 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट और 240 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट मिल जाता है। वहीं itel p55 में HD plus punch hole display मिलता है, 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट और 180 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट मिल जाता है। दोनों ही phone same panda glass protection के साथ आता है। वहीं ब्लेज प्रो में डिस्प्ले हमें काफ़ी अच्छा मिल जाता है, जबकि itel p55 में हमें एवरेज डिस्प्ले मिलता है। कैमरा की बात करें, दोनों स्मार्टफोन 50 एम पी प्लस दो एम पी रियल कैमरा के साथ आता है। साथ में दोनों ही फ़ोन में 8 एम पी का सेल्फी कैमरा दिया गया है। itel p55 में फ्लैश हमें फ्रंट में दिया गया है, जबकि lava Blaze Pro 5G smartphone में स्क्रीन फ्लैश का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। कैमरा फीचर दोनों स्मार्टफोन में सेम मिलता है और दोनों ही फ़ोन में कैमरा परफॉर्मेंस बिल्कुल एवरेज क्वालिटी का मिल जाता है। पिक्चर सनलाइट में काफ़ी ज़्यादा नॉइजी और डिटेल्स बस ठीक ठाक मिल जाता है। लावा ब्लेज में वीडियो रिकॉर्डिंग रियर से टू के थर्टी एफ पी एस पे रिकॉर्ड कर सकते हैं, वही फ्रंट से ten eighty P thirty F P S पे वीडियो रिकॉर्ड किया जा सकता है। itel p55 में थोड़ा बेटर परफॉर्मेंस मिलता है। रियर से two K thirty F P S, ten eighty P thirty and sixty F P S पे रिकॉर्ड कर सकेंगे। फ्रंट से टू के थर्टी एफ पी एस पे और ten eighty P thirty and sixty F P S पे वीडियो रिकॉर्ड किया जा सकता है। दोनों ही फोन मीडियाटेक डायमेंसिटी साठ अस्सी चिपसेट के साथ आता है। परफॉर्मेंस यहाँ पे काफ़ी अच्छी मिल जाती है और ये प्रोसेसर सेवन एन एम टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है, जो कि पावर एफिशिएंट है और कम हीट होता है। टू पॉइंट टू गीगाहर्ट्ज़ की फ्रिक्वेंसी निकल के आती है। ग्राफिक्स माली जी फिफ्टी सेवन के साथ आता है, जो कि काफ़ी अच्छी गेमिंग एक्सपीरियंस प्रोवाइड करता है। हाई ग्राफिक्स में आप गेम प्ले कर सकते हैं, परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छी मिलेगी। एन टू टू स्कोर तीन लाख पचहत्तर हज़ार प्लस है, तो काफ़ी अच्छा एन टू टू स्कोर भी यहाँ पे मिल जाता है। दोनों ही फोन में एंड्रॉयड 13 के साथ आता है। स्टोरेज लावा ब्लेज प्रो में आठ जी बी प्लस आठ जी बी वर्चुअल रैम मिलता है, वहीं एक सौ अट्ठाईस जी बी का इंटरनल स्टोरेज मिल जाता है। itel p55 छः जी बी प्लस छः जी बी रैम के साथ आता है। इंटरनल स्टोरेज इसमें एक सौ अट्ठाईस जी बी का मिल जाता है। दोनों ही phone L P D D R four X और U F S two point two को सपोर्ट करता है। वहीं दोनों ही फोन में वन टेराबाइट तक का कार्ड स्लॉट कर सकते हैं। यहाँ पे स्टोरेज हमें सेम मिल जाता है। वहीं लावा ब्लेज में थोड़ा सा ज़्यादा हमें रैम देखने को मिल जाता है। लावा ब्लेज प्रो में फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी मिलती है। चार्ज करने के लिए तैंतीस वाट का फास्ट चार्जर मिल जाता है और type C to type C cable मिल जाता है, जो कि अंडर फिफ्टीन थाउजेंड पहली बार हमें type C to type C cable मिलता है। itel p55 थोड़ा स्लो चार्जर के साथ आता है, अठारह वाट का चार्जर मिल जाता है फाइव थाउजेंड एम एच बैटरी के साथ, साथ में टाइप सी केबल इसमें भी मिल जाता है। फिंगरप्रिंट दोनों ही स्मार्टफोन में साइड माउंटेड देखने को मिल जाता है। डुअल फाइव जी बैंड के साथ दोनों ही स्मार्टफोन आता है। वाईफाई ब्लूटूथ 5.2 का सपोर्ट मिल जाता है। दोनों ही फोन में स्टेरियो स्पीकर नहीं मिलता, बट लावा ब्लेज प्रो में वाइड वाइन एल वन का सपोर्ट मिलता है, जिससे आप हाई रेजोल्यूशन में कंटेंट वॉच कर सकते हैं। ओवरऑल बात करें, दोनों ही स्मार्टफोन एक अच्छे पैकेज के साथ आता है, बट प्राइस में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलता है। लावा ब्लेज प्रो बारह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये में आता है, तो itel p55 दस हज़ार रुपये के प्राइस में आता है। यहाँ पे हम अगर बात करें itel p55 की तो एक best 5G smartphone choice हो सकता है। अगर आप लावा ब्लेज की तरफ जाते हैं तो दूसरे smartphone को देख सकते हैं। इसी प्राइस पॉइंट पे आपको Redmi 12 5G और Moto G54 देखने को मिल जाता है। Moto G54 में OIS supported camera मिलता है, चिपसेट भी इससे अच्छा देखने को मिल जाता है, तो आप लावा ब्लेज प्रो स्किप कर सकते हैं। बट itel p55 अगर 5G smartphone की तरफ जाते हैं तो बिल्कुल ख़रीद सकते हैं।